गाँव में बच्चे अपनी छुट्टियों का आनंद ले रहे थे। होली के दिन उनके गाँव में खुशियों की बौछार थी। aman, एक छोटे से गाँव के बच्चे सुबह सुबह अपनी साइकिल पर गाँव की गलियों में घूम रहा था। धूप तपक रही थी और वह खुश था कि आज होली है। तभी ऊपर से एक बच्चा उसके ऊपर पानी फेंक दिया। aman एकदम घबरा गया। वह ऊपर देखा तो शरारती जग्गी खुशी से चिल्ला रहा था, होली है! जग्गी ने aman को बताया कि आज होली का दिन है और सबको रंग लगाने का मौका है। aman ने भी जग्गी के साथ खेलने का निश्चय किया। वे दोनों ने रंगों से भरी पिचकारियों से एक दूसरे पर पानी फेंका। गाँव की सड़कों पर बच्चे नाचते गाते घूम रहे थे। छोटे बच्चे घरों की खिड़कियों और छतों से गुब्बारे फेंक रहे थे। इस अनोखी होली में aman ने न केवल रंगों से खेला, बल्कि उसने दोस्ती और खुशियों की भावना से भी खेला। होली के इस रंगीन त्योहार ने उसके दिल को और भी खुशी से भर दिया। aman और जग्गी ने खेलने के बाद एक नया तरीका खोज लिया। वे ने गुब्बारे फैलाने का खेल खेलना शुरू किया। वे अपने गुब्बारों को ऊपर उड़ाते और देखते कि वे कितनी दूर जा सकते हैं। गुब्बारे फैलाने के बाद वे गाँव के बड़े बच्चों के साथ भी मिलकर खेलने लगे। गुब्बारे फैलाने का खेल उनके लिए एक नया अनुभव था। वे अपने गुब्बारों को ऊपर उड़ाते और देखते कि वे आकाश में कैसे घूम रहे हैं। गाँव में होली के दिन बच्चों के लिए नाचने का और भी एक अद्भुत तरीका था। वे अपने दोस्तों के साथ नाचने के लिए तैयार हो गए। गाँव के मैदान में एक बड़ा स्टेज लगा था, जिस पर धूमधाम से नाच रहे थे। बच्चे नाचने के लिए खुद को रंगीन कपड़ों में ढक लिया था। वे अपने हाथों में गुब्बारे लिए खड़े थे और गाँव के लोग उनके नाचने को देख रहे थे। aman और जग्गी भी स्टेज पर आए और नाचने लगे। वे अपने कदम ताल में रखकर झूम रहे थे। उनके नाचने की रफ्तार बढ़ गई और वे अपने दोस्तों के साथ गाँव के लोगों को दिखा रहे थे कि नाचने का यह नया तरीका कैसे है। गाँव के लोग भी उनके साथ जुड़ गए और सभी ने मिलकर नाचने का मजा लिया। गाँव में होली के दिन बच्चों ने न केवल रंगों से खेला, बल्कि उन्होंने एक और महत्वपूर्ण काम किया, सफाई। जब नाचने का खेल खत्म हो गया तो बच्चों ने गाँव के मैदान को साफ करने का निश्चय किया। वे अपने हाथों में झाड़ू और डस्टर लिए गाँव की सड़कों पर गंदगी को साफ करने लगे। बच्चों ने एक साथ काम किया। वे एक दूसरे की मदद करते हुए गाँव की सड़कों को साफ कर रहे थे। उनके दिल में एक साथ काम करने की भावना थी। गाँव के लोग भी उनके साथ जुड़ गए और सभी ने मिलकर गाँव की सड़कों को साफ किया। गाँव के मैदान में नाचने की धूम थी और अब वहाँ सफाई की धूम थी। और वो सब लोग बहुत ही प्रसन्न मुद्रा के साथ अपने अपने घर लौट गए। इस तरह बच्चों ने होली के दिन न केवल खुशियों का त्योहार मनाया, बल्कि उन्होंने साथीता और सफाई की भी महत्वपूर्ण भावना को जीवंत किया।